नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे चैनल पे भारत बनाम साउध अफ्रिका के बीज खेला जा रहा है पहले टेस्ट मैच इस सेंच्यू दिन में और पहले टेस्ट मैच में भारत ने बहुत अच्छी बड़त यहां पर पराप्त कर ली है भारत अभी तक आपको जानका भारत 136 रन से आगे है साउध अफ्रिका से आज तीसे दिन का खेल खतम होतो होते हैं यहां पर इंडिया ने एक अच्छी खासी बड़त यहां पर बना ली है अभी क्रीज पे मैंग करवार और क्याल राहुल दूसरी इनिंग में खेलने आया हैं साउध अफ्रिका से पहले 297 रन पे ओल आउट होगी है जिसमें मुहमत समी ने पांच विगेट जटके हैं यहां पर बहुत अच्छी की इनबाजी यहां पर भारत की और से देखने को मिली समी ने आज पांच विगेट जटकाए हैं और बुमरा ने भी दो विगेट जटकाए हैं यहां पर और एंकल गूमजानेे कारण उन्हें इस सीरीज से भाहर हो सकते हैं टैस मैज से भाहर हो ही सकते हैं लेकिन बड़ा भारत के लेए कि सीराज ने भी से अच्ची खासी इन्वाजी करी और अटामबा बमुवा ने का अगसर तक जरूर लगाया और तीन विगेट खोगर दोस्तों बहतर मनाए हाला कि दूसरे दिन मौसम बहत खराब रहा और रुक रुक कर बारिस होती रहे जिसकी वज़ेट से खेल नहीं हो सका उमीद है कि तिसरे दिन मौसम साप रहा आज और भारती बल्ले बाजी पारी को आगे भी बढ़ाया लेकिन एक पच्पन डन के अंदर ही पहले सेशन में अपने साथ विगेट यहां पे खो दिये और 327 रन पे पारी को घोसित करना कड़े थे केल रहूल की नजरने तिसरे दिन अपने दोहरे सतक पर थी लेकिन रबाड़ा ने आते ही उन्हें चलता कर दिया इसके बाद अजिक्या रहाने को भी लूंगी एंगडी ने सांदर गेट बाजी के चलते आउट करा लेकिन अगर पूरी बात करी जाए पहले दि दूसरे दिन यहां पर होती रही एक इन तीसरे दिन खेल हुआ और रहूल का विकेट बहुत जल्दी रबाड़ ने चटक दिया है यहां पर 123 रन ने बनाया थे मैंकरवाल ने शार्टर मनाया थे और पूजारा ने यहां पर कोई रन नहीं बनाया था डग पर आउट हुए अब बुम्रा ने 14 रन मनाया थे और जो गेनबाजी हुए थे साउध अफ्रिया की ओड से रबाड़ा ने यहां पर 26 वबर कराया थे बहतर रंदीय थे तीन विकेट नुकसान पर लूंगी एंगड़ी ने चौविस वबर कराया थे इकत्तर रंदीय थे च्छाय विकेट के यहां पर रबाड़ा ने तीन विकेट जटके थे अपने इस पूरी कह सकते तरीकी से फारत की पहली इनिंग में और लूंगे एंगड़ी ने पहली बार 6 विकेट जटके अपने देश में भारत घिलाब यह एक खासा मोमेंट रहा होगा लूंगे एंगड़ी के लिए और म मिल चुकी है करीज पर खेल रहे हैं मैं करवाल और केल राहूल दोने अची सुरवात पहली इनिंग में भी दी लेकिन दूसरे इनिंग में भी सांदार सुरवात यहां पर अभी तक हुए दसन बनाया है अभी तक कोई विकेट अभी तक खोया नहीं है साउद अफ्य की पा अच्छी योगदान वहीं पारी खेली और एक सो तीन गेनों का अनने सामना करा डिकव नहीं पर चौटे से मनाया तिरसट गेनों का सामना करा और और कोई भी बल्लेवाज कोछ ज्यादा कमाल यहां पर करता वा दिखाने रहवाड ने जबूर यहां पारी खेली 45 गेनों मे इसके बाद कोई भी बल्लेवाज कोई भी गेग बाजी यहां पर देखी नहीं लेकिन समी की जितनी तारीफ तरी जाया उतनी कम है समी ने आज पांच विगेट जटके हैं यहां पर 16 अवर कराए 24 रंदी है पांच विगेट यहां पर जटके मुमरा ने साथ दूसमने दो बाहर जाना पड़ गया और दो विगेट उन्हें भी जटके सिराज ने भी यहां पर एक विगेट अपने नाम करा ठाकुर ने ग्यारा उवर कराई काउन नन दिया दो विगेट लोट ठाकुर के खाते में भी अस्विर को यहां पर कोई विगेट यहां पर नहीं मिला 13 पहली पारी को यहां पर समेट दिया और बहुत अच्छी गेंबाजी भारत की ओड़ से देखने को मिली ऐसी गेंबाजी सौध अफरीका ने यहां पर नहीं कराई थी और भारत ने तीनसो सताइस पहले नुमें डाले थे उसके बाद साथ अपर पहली पारी को एक सो सतानव कर दिया यहां पर भारतिय गेंबाजो ने और कह सकते जिस तरीके से अभी मैच चल रहा है ऐसा लगए भारत बहुत जल्द यहां पर मैच को समेट सकता है 140 इनकी भड़ात अभी है तो कम से कम 500-300 इनकी भड़ात हो जरूर चाहेगी और चौथे-5 दिन ते मैच जाएगा द दूसरे दिन बारिस की वज़े से मैच यहां पर ज्यादा नहीं हो पाया था पूरा दिन यहां पर बारिस होती है लेकिन तीसरे दिन जैसी मैच स्टार्ट हुआ आते ही यहां पर केल आल आउट हुए दिन क्या रहने आउट हुए लेकिन लगातार विगटो का पतन भारत क यहां पूरी अगर आपको बता दे अभी तक 140 रंज से ज्यादा की बड़त भारत के पास है केल रहूल मेंगरवाल दूसरी पारी यहां पर खेलने आयो हैं और भारत की पहली पारी 37 सिम्टे थी और दूसरी पारी का अगाज यहां पर अभी तक हो चुका है जियां आज सबसे अच्छा खेल यहां पर भारती के इन बाजों ने दिखाया था और बल्लेबाजी की बात करें तो कहीं ना कहीं बल्लेबाजी में क्याल रहूल रशांदार चमकिया और उमीद होगी कि वह चरूर आगे भी ऐसी सेकिंड पारी खेले और भारत को एक अच्छा स्कूर स्रीज जीतने का मौका है और सुरुवात अगास करने का जीत से समीने जटके पांच विकेट 193 रन पे दक्ष्ण अफ्रीगा को नवा जटका है और कैसे कि 690 रन पे स्ताउदर है कि पूरी टीम यहां पर सीमट चुकी है और अगर आपको बता है तो जिस तरीके से यहां प ऌरत को साउद अफरीका की टीम बहुत जल्डी यहां पर सिमट सकती है लेकिन एक ही दिन में भारत दूसरी बार बार बै् soccer साउदाओर की से पहलेख हैं मैं reminders इस साल से कोई भी जीत हम यहां पे साथ जीमी पे नहीं जीते हैं तो इससे सूखे कर चरूर खतम करना चाहेगी भारतियर टीम और जी सरी कैसे भी खेल रही हैं अने एक्सपीरियंस बल्लेबाज हम इसाथ अपर फूरा फूरा फायदा भारत चरूर यहां पे उठाना हैं और पर चरूर भारत बहों भारत बहुत हैं और इस बार वह एक यहां पर फूरा भारत बारत चरूर जा के सब्स्ताइब कर डीज तो वन डे में कैप्टेंसी वाइस कैप्टेंसी जो अभी केल राहूल कर रहा है उन्हें कैप्टेंसी का पद भार यहां पर मिल सकता है मैं वीजिया है एक बहुत बड़ी अप्डेट सामने निकल के आ रही है और बुम्रा यहां पर आ कहें न कहीं चोट के कारण बाहर हो सकते हैं टीम से तीसरे दीन जस्वित में से बाहर हो गया है अब यहां से लग सकता है अब ही तक आगर आपको हल बता जा तो भारत बहुत मजबूत इस्तिति में भी दिख रहा है और कितनी यह लीड जाती है तो आने लोग वक्त बताये लेकिन भारत चरूर इस से दीज को यहां पर जीत से अगास करना चाहेगा